Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी का Indian Express डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like, share and subscribe. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ है, सेंसेक्स में डिप देखने को मिला है और 1500 पॉइंट्स का डिप देखने को मिला है। तो इसका रीज़न हम डिस्कस करेंगे। इसका रीज़न ये है कि यूएस फेड का डिसीजन ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को हाइक किया जाए, क्योंकि यूएस में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो रखा है। अब जब भी यहाँ पर इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं यूएस में तो फॉरेन इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, वो इंडिया जैसे कंट्री से अपने जो फंड्स हैं वो बाहर निकालने लगते हैं। तो when interest rates go up in the US, foreign investors tend to pull out funds from emerging markets like India, और फिर वो यहाँ पर यूएस में जाकर इन्वेस्ट करते हैं। तो इसी की वजह से इंडिया से यहाँ पर जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो अपना फंड निकाल रहे हैं। Volatile stock markets are undergoing a sharp correction driven by a sell-off in global markets amid indications that the US Federal Reserve will tighten liquidity and hike interest rate. तो यहाँ पर जो यूएस फेडरल रिजर्व है वो आने वाले दिनों में यहाँ पर कैलिब्रेटेड टाइटनिंग की पॉलिसी को अपनाने वाला है, जिसमें यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को हाइक किया जाएगा, जिसके चलते यहाँ पर जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है वो अपने यहाँ पर फंड्स निकाल रहे हैं और वो यूएस में जाकर इन्वेस्ट करेंगे। बाकी यहाँ पर फर्स्ट पेज पर हम ये न्यूज़ डिस्कस करेंगे, in Rajasthan village with some official help I am first Dalit groom to ride mare. अब यहाँ पर राजस्थान में एक ऑपरेशन चल रहा है, operation Samanta. Operation Samanta to break taboos enforced on Dalits. यहाँ पर जैसे कि जो दलित्स हैं राजस्थान में कुछ विलेजेस में, तो अगर वो शेड्यूल कास्ट से यहाँ पर बिलोंग करते हैं तो उनको यहाँ पर हॉर्स राइड नहीं कर सकते, जो ग्रूम है वो यहाँ पर हॉर्स राइड नहीं कर सकता। तो बेसिकली कास्टिज्म बहुत ज़्यादा इंट्रेंच्ड है, उसी को यहाँ पर दूर करने के लिए, जो स्टीरियोटाइप्स हैं उनको दूर करने के लिए, जो यहाँ पर टेबूज रिलेटेड हैं कास्ट से लेकर, उसको दूर करने के लिए यहाँ पर ऑपरेशन समानता लॉन्च किया गया है। तो with casteism entrenched in the state with its long feudal history, Rajasthan frequently sees attacks on Dalit wedding processions over issues. यहाँ तक कि जो दलित फैमिलीज या फिर कोई शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करता है तो उसको यहाँ पर इतना भी अलाउ नहीं होता कि वो यहाँ पर हॉर्स को राइड करे। तो बेसिकली इन सबको दूर करने के लिए यहाँ पर ऑपरेशन समानता लॉन्च किया गया है। आगे हम चलते हैं। यहाँ पर बूंदी डिस्ट्रिक्ट की बात की गई है तो वहाँ पर लगभग तीस विलेजेस ऐसे आइडेंटिफाई किए गए हैं जहाँ पर आज तक किसी भी कोई भी दलित वहाँ पर हॉर्स पर नहीं बैठा है। तो where Dalits have never got on to a horse as part of wedding rites, तो उसके लिए यहाँ पर ऑपरेशन समानता लॉन्च किया गया है। बाकी हम आगे चलते हैं। इस पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है तो हम यहाँ पर कोई भी डिस्कशन नहीं करेंगे। यहाँ पर भी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं, ये हम डिस्कस करेंगे। जो नेताजी का स्टैचू है वो यहाँ पर कौन बना रहे हैं, तो sculptor Advait Gadnayak. Over the next few months sculptor Advait Gadnayak will be working on what he describes as a massive responsibility. तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो यहाँ पर स्टैचू होने वाला है वो ट्वेंटी एट इंटू सिक्स का फुट स्टैचू होने वाला है और ये ब्लैक ग्रेनाइट स्टोन के ऊपर बनाया जाएगा। Single piece jet black granite stone से बनाया जाएगा, सिंगल पीस होगा। This statue will be installed under the grand canopy at India Gate. तो इंडिया गेट में जो कैनोपी है जहाँ पर पहले किंग जॉर्ज फाइव का स्टैचू था, वो वहाँ पर ही इस स्टैचू को इंस्टॉल किया जाएगा। तो इस स्टैचू को इंस्टॉल किया जाएगा grand canopy at India Gate और इसको कौन बना रहा है, तो इसको बना रहे अद्वैत गडनायक। आगे हम चलते हैं।
अब यहाँ पर जो मैरिटल रेप का इशू है उसको लेकर यहाँ पर सेंटर ने ज़्यादा टाइम मांगा है रिस्पॉन्स करने के लिए। तो यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है कि किसी इशू को अभी तक अर्जेंसी में डिस्कस नहीं किया गया, इसका मतलब ये नहीं है, जैसे कुछ लोगों का यहाँ पर पॉइंट ऑफ व्यू ये हो सकता है कि इतने सालों से तो अभी तक मैरिटल रेप को क्रिमिनलाइज नहीं किया गया, तो उसके बाद इस मैटर को इतना इमरजेंसी में सुनने की क्या ज़रूरत है। तो बेसिकली दिल्ली हाई कोर्ट ने यही बोला, for some people every day matters for a simple reason that some say this abuse is happening, may be not reported और reported but this is happening, so it can't be our answer to them, listen this has been there for hundred years, now what is the urgency. क्योंकि कुछ लोगों को मानना होता है कि कोई चीज़ अगर सौ सालों से चल रही है तो इतना जल्दी उसके ऊपर क्यों डिस्कशन देना है, इसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच सकते हैं। जैसे सेंटर ने यहाँ पर और ज़्यादा टाइम मांगा था रिस्पॉन्स फाइल करने के लिए, लेकिन यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला कि इस मैटर को हमें जल्द से जल्द सुनकर एक कंक्लूजन पर पहुँचना है। अब कंक्लूजन किस बात को लेकर यहाँ पर डिस्कशन है, तो मैरिटल रेप हम डिस्कस कर चुके हैं कि आईपीसी का जो सेक्शन 375 है वो यहाँ पर मैरिटल रेप को एक्सेप्शन देने की बात करता है कि मैरिटल रेप को यहाँ पर क्रिमिनलाइज नहीं किया गया है। तो एक्सेप्शन टू है आईपीसी सेक्शन 375 का, जो कि प्रोटेक्ट करता है मेन को जो यहाँ पर नॉन कंसेंशुअल इंटरकोर्स करते हैं अपनी वाइफ्स के साथ, तो बेसिकली उसको क्रिमिनलाइज नहीं किया जा सकता है। तो यही एक एक्सेप्शन है आईपीसी सेक्शन 375, जिसके अंडर इसके बाद उनको सेक्शन 376 आईपीसी में क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन के अंदर चार्ज नहीं किया जा सकता है। तो बेसिकली उसी की बात है, क्या मैरिटल रेप को यहाँ पर क्रिमिनलाइज करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो हम एक बार एक्सप्लेन पेज पर डिस्कस कर चुके हैं। आगे हम चलते हैं। Deemed foreigner Assam women now declared Indian. अब यहाँ पर इन्हें फॉरेनर डिक्लेयर कर दिया था एक्स पार्टी। एक्स पार्टी का मतलब ये कि ये वहाँ पर प्रेजेंट नहीं थी और फॉरेनर ट्रिब्यूनल ने ये डिसीजन लिया उनके बिना प्रेजेंट हुए और उनको यहाँ पर फॉरेनर डिक्लेयर कर दिया गया। उसके बाद यहाँ पर हाई कोर्ट ने इंटरवेंशन किया और हाई कोर्ट ने बोला कि यहाँ पर जो फॉरेनर ट्रिब्यूनल्स है वो यहाँ पर एक्स पार्टी ओपिनियंस नहीं दे सकते हैं, क्योंकि सिटीजनशिप बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर जो इंसान है उसका राइट टू बी हर्ड है, उसको सुनना चाहिए कि उसकी सिटीजनशिप को अगर वो प्रूव करना चाह रहा है तो उसे एक बार सुनने का मौका देना चाहिए। तो as a right to as a right in today's words and emphasis on how it should be decided on the basis of merit. तो यहाँ पर जो, जो भी सिटीजनशिप है उसको यहाँ पर मेरिट के बेसिस पर डिसाइड किया जाना चाहिए और इंसान को सुनने का मौका मिलना चाहिए, उसको बोलने का मौका मिलना चाहिए, जो उसका राइट टू बी हर्ड है वो यहाँ पर एप्लीकेबल होना चाहिए। इसीलिए कोई भी जो फॉरेनर ट्रिब्यूनल्स है वो यहाँ पर कोशिश करे कि एक्स पार्टी डिसीजन ना दिया जाए। अब यहाँ पर कट ऑफ डेट क्या है असम में सिटीजनशिप की, तो वो है March twenty five nineteen seventy one is the cut off date to prove citizenship in Assam. आगे हम चलते हैं, यहाँ पर बाल पुरस्कार दिए गए हैं, राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, तो ये हम डिस्कस नहीं करेंगे। ये आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे power shift in the making. Basically इस आर्टिकल में ये बताया गया है जो इंडिया है वो यहाँ पर यूरोप को ईस्ट और वेस्ट के बाउंड्री में देखता है, लेकिन अगर हम देखें तो ईस्ट और वेस्ट की बाउंड्री में देखना ठीक नहीं है यहाँ पर यूरोप को, उसके रीजंस यहाँ पर बताए गए हैं।
जो शॉनबर्ग के यहाँ पर कमेंट्स थे जो कि कल हमने डिस्कस किए थे कि उन्होंने ऐसा बोला कि रशिया यहाँ पर रिस्पेक्ट को डिजर्व करता है, इसके अलावा जो क्रीमिया है वो वापस यहाँ पर यूक्रेन को नहीं मिलने वाला, तो उन्होंने ऐसे कुछ स्टेटमेंट्स दिए थे, बाद में उन्होंने रेजिग्नेशन भी दे दिया। The Schönbach episode reminds us of the complexity of European geopolitics that never conform to Delhi's binary view. तो अगर हम यूरोपियन जियोपॉलिटिक्स देखें तो वो ऐसी है जो दिल्ली देखता है यहाँ पर यूरोप को वेस्ट और ईस्ट के बाइनरी में, वैसे देखने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स जियोपॉलिटिक्स है, उसके रीजंस हम डिस्कस करेंगे। फॉर इंडिया, अभी इंडिया के लिए देखा जाए तो इंडिया की सबसे पहली प्रायोरिटी ये है कि इंडो पैसिफिक को कैसे रीबैलेंस किया जाए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है इंडो पैसिफिक को रीबैलेंस करने के लिए सिर्फ यूएस जैसा एक कंट्री काफ़ी नहीं हो सकता, हमें यहाँ पर यूरोपियन कोलैबोरेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो Delhi however recognizes that this expensive challenge can't be met by any one power including the US। तो इसके लिए हमें यूरोप की ज़रूरत पड़ने वाली है। इसके लिए यूरोप ने इंडो पैसिफिक की अपनी स्ट्रैटेजी भी बना रखी है। To Indian ears at least Schönbach comments on the importance of Russia. तो यहाँ पर उन्होंने बात की थी कि रशिया जो है वो रिस्पेक्ट माँगता है, वो चाहता है कि उसको रिस्पेक्ट दी जाए, उसको यहाँ पर इक्वल फुटिंग को ट्रीट किया जाए जैसे कि यूएस को ट्रीट किया जाता है, और रशिया को इतनी रिस्पेक्ट दी जा सकती है क्योंकि रशिया वो डिजर्व करता है, उनका ये स्टेटमेंट था। तो टू इंडियन ईयर्स, तो हम देखें तो हमें पता ये यही सच है, यही प्लेन ट्रुथ है, लेकिन इस प्लेन ट्रुथ को कोई भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। If his predecessors, अगर हम देखें तो यूएस में जो बाइडन के प्रेडेसेसर्स थे वो यहाँ पर रशिया को इक्वल पावर नहीं मानते थे, लेकिन यहाँ पर जो बाइडन ने रशिया के साथ कोशिश कर रहे हैं कि बातचीत हो जाए। तो if his predecessor dismissed Russia as a declining power, Biden was prepare to take a more realistic view of Russia's enduring weight in European geopolitics. तो यहाँ पर जो यूएस है अब वो रशिया से बात कर रहा है, but they are unwilling to say Ukraine will never be admitted. अब यहाँ पर रशिया ये चाहता है कि नेटो ये बोल दे कि यूक्रेन को कभी भी नेटो की मेंबरशिप नहीं दी जाएगी, लेकिन यहाँ पर जो यूरोपियन एलाइज हैं वो यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं देने वाले हैं कि नेटो को कभी भी यहाँ पर नेटो का नेटो को में कभी भी यूक्रेन को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो ऐसा ये कोई भी एग्रीमेंट नहीं करने वाले हैं। The problem with Schönbach's comments was that they were too clear. अगर हम जियोपॉलिटिक्स देखें तो जियोपॉलिटिक्स बेसिकली डिप्लोमेसी पर चलती है, लेकिन अगर उनके कमेंट्स देखे जाएँ जो यहाँ पर शॉनबर्ग ने दिए वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर थे, उन्होंने एकदम प्लेन टॉक कर दी, जो सच है वही बोल दिया। तो his error was in shredding the carefully crafted political ambiguities in German and European positions over Ukraine. A soldier's plain talk is not always welcome in the world of diplomacy. तो बेसिकली देखा जाए तो मेजर क्राइसिस है उसमें उन्होंने एकदम सच बातें बोल दी जो कि उनको नहीं बोलनी चाहिए थी। अगर 1970 के बोल्शेविक रिवॉल्यूशन देखें तो उसके बाद रशिया और वेस्ट दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हो गए थे। कोल्ड वॉर के बाद जब यहाँ पर सोवियत यूनियन का कोलैप्स हो गया उसके बाद भी ये जो वेस्ट और रशिया ऑड्स पे थे वो चीज़ ठीक नहीं हो पाई। तीसरी बात यह है यूएस और यूरोप के बीच में टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अगर हम देखें तो यूरोप जो है वो यूएस के ऊपर डिपेंडेंट है अपनी सिक्योरिटी को लेकर, तो यहाँ पर जो यूरोपियन यूनियन है वो एक इकोनॉमिक ब्लॉक तो बन गया, लेकिन कभी भी उसको स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी नहीं मिल पाई फ्रॉम द वॉशिंगटन।
EU's foreign diplomacy policy chief has repeatedly objected to the US and Russia deciding the future of Ukraine over European heads. तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जो यूरोप है वो आज तक यूएस के ऊपर डिपेंडेंट है अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी को लेकर। तो यहाँ पर जो यूरोपियन यूनियन है वो बात भी करते हैं कि हमें स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी चाहिए from the Washington. But Russia does not take the EU seriously and is betting on negotiations with the US. Finally, the idea that Europe must look after its own security. तो यहाँ पर यूरोपियन यूनियन ने बात की थी कि हमें यहाँ पर यूएस से स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी मेंटेन करनी चाहिए और अपनी खुद की सिक्योरिटी यहाँ पर मेंटेन करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम देखें तो यूरोपियन यूनियन एक बहुत ही पावरफुल इकोनॉमिक एंटिटी तो है, 17 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी है, लेकिन अगर सिक्योरिटी वाइज देखें तो यूरोपियन यूनियन बहुत ज़्यादा वीक है। सिक्योरिटी के लिए वो अभी भी यहाँ पर नेटो के ऊपर डिपेंडेंट और नेटो जो है उसको यहाँ पर हेड करते हैं US. The ambition to construct a strong geopolitical personality for the EU is hobbled by divisions over the role of Russia and the US. This is compounded by the reluctance to spend more on defense. अगर यहाँ पर यूरोपियन यूनियन को एक सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनना है तो उसके लिए डिफेंस के ऊपर ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर यूरोपियन यूनियन नहीं करता है। अब यहाँ पर जो इनकी सिक्योरिटी उसके लिए लेकर ये लोग अभी नेटो के ऊपर ही डिपेंडेंट है और नेटो को यहाँ पर जो मेन हेड करता है वो है यहाँ पर US. All these contradictions get concentrated in Germany that has long been at the heart of European geopolitics, viewed as the most loyal ally of the US until recently. तो जर्मनी अभी तक यूएस का बहुत इंपॉर्टेंट एलाई था, लेकिन अब यहाँ पर जर्मनी भी बात करता है कि वॉशिंगटन से कैसे इनको पिवट अवे होने की ज़रूरत है। अब इसके बाद हमें ये पता चला जो दिल्ली है वो यहाँ पर यूरोप को यहाँ पर ईस्ट और वेस्ट के लेंस से देखता है, वो देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर रिलेशनशिप्स बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। अगर ये रिलेशनशिप्स इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स तो इंडिया को इसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करनी चाहिए, जो कि हमने एटीन्थ सेंचुरी के टाइम की थी। यहाँ पर नेशनल मूवमेंट के टाइम जैसे एक्सप्लॉइट किया गया था इन पावर्स को, वैसे ही फिर से इंडिया को एक्सप्लॉइट करने की ज़रूरत है इन पावर्स को। इंडिया ने कैसे एक्सप्लॉइट किया था वो हम देखते हैं। In the late eighteen century as European powers competed for influence, तो यूरोपियन पावर्स यहाँ पर आपस में कॉम्पीट कर रहे थे क्योंकि ये सब लोग अपनी इन्फ्लुएंस यहाँ पर रखना चाहते थे। बहुत सारे इंडियन प्रिंसेस ने एडवांटेज लेना चाहा इनके बीच में जो भी कंपटीशन था उसका, जैसे कि ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में कंपटीशन चल रहा था। तो जैसे ही जर्मनी यहाँ पर पावर बन गया by the end of the nineteen century, तो इंडिया के जो रिवॉल्यूशनरीज थे वो यहाँ पर बर्लिन में गए और तब उन्होंने बात की कि कैसे ब्रिटिश रूल को यहाँ पर ओवरथ्रो करते हैं। तो उस समय जर्मनी पावर था, जर्मनी पावर में था, तो उस समय हमने जर्मनी से बात करने की कोशिश की। इंपीरियल जर्मनी ने नेशनलिस्ट गवर्नमेंट का जो फॉर्मेशन उसको यहाँ पर सपोर्ट किया, जो कि 1915 में यहाँ पर राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने काबुल में बनाई थी, तो जर्मनी ने उसको सपोर्ट किया। अगर सोवियत रशिया को देखें, as Soviet Russia became a champion of Asia's liberation from European imperialism, the Indian communist were drawn to Moscow. तो हम ये देख रहे हैं कि जहाँ पर पावर सेंटर जा रहा है, इंडियंस जो है उन्हीं का सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जर्मनी के पास पावर सेंटर था तो हमने यहाँ पर जर्मनी का सपोर्ट लेने की कोशिश की। फिर यहाँ पर मॉस्को के पास पावर सेंटर चला गया तो हमने मॉस्को का सपोर्ट लेने की कोशिश की।
Eager to accelerate Indian independence during the Second World War, जो नेताजी हैं वो यहाँ पर जर्मनी और जापान की हेल्प लेने गए थे, क्योंकि उस समय जर्मनी और जापान वर्ल्ड की न्यूएस्ट ग्रेट पावर थे। और उसके बाद नेताजी ने यहाँ पर प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई थी 1943 में सिंगापुर में। तो ही formed a provisional government of India Singapore in 1943 with Japan support. तो हम ये देख रहे हैं कि उस समय पावर सेंटर जिसकी तरफ हो रहा है हम उसकी हेल्प लेने की कोशिश कर रहे हैं। वही हमें आज करना चाहिए। हमें जो भी इन एक्टर्स के बीच में जो भी रिलेशनशिप है उसके लेवरेज को हमें एक्सप्लॉइट करने की ज़रूरत है। तो the sharpening struggle for Indian independence and more broadly the liberation of Asia between the two world wars inevitably involve exploiting the contradictions between different imperial powers. तो अभी जो भी यहाँ पर रिलेशंस होने वाले हैं यूएस, यूके, यूरोप, रशिया, चाइना और जापान के बीच में, हमें उसको लेवरेज करके उसका बेनिफिट लेने की ज़रूरत है। बस यही दिल्ली को करने की ज़रूरत है। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे हर राइट टू वेयर। जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहाँ पर फंडामेंटल राइट देता है सबको कि वो अपना रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, और रिलीजन को कर्टेल तभी किया जाएगा, रिलीजन के प्रैक्टिस को कर्टेल तभी किया जाएगा अगर वो यहाँ पर वॉयलेट कर रहा होता पब्लिक ऑर्डर को, पब्लिक हेल्थ या मोरालिटी को। केरला हाईकोर्ट ने 2016 में ये ऑर्डर दिया था कि all India medical entrance test के समय अगर कोई हिजाब पहन रहा है तो बेसिकली वो असेंशियल पार्ट है पिटीशन की रिलीजियस प्रैक्टिस का, तो इसीलिए यहाँ पर हिजाब पहनने को ये नहीं मानेंगे कि ये किसी भी एक्सेप्शन को वॉयलेट करता है। अगर हमारा सेकुलरिज्म देखें तो इंडियन सेकुलरिज्म यहाँ पर वेस्टर्न सेकुलरिज्म से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। यहाँ पर जो फ्रांस का लसीते का कॉन्सेप्ट है, जो कि फ्रांस का सेकुलरिज्म है, उसमें रिलीजियस आइडेंटिटीज़ को पब्लिक प्लेस में नहीं लिया जा सकता है, लेकिन इंडिया का सेकुलरिज्म इससे बिल्कुल डिफरेंट है। तो in this Indian social life is far from the rigidity of western ideas of secularism such as France laïcité which insist on a monotone uniformity in public life. तो अगर हिजाब नहीं पहनने दिया जाए तो बेसिकली ये हम जो फ्रांस का सेकुलरिज्म है उसे फॉलो करेंगे, वेस्टर्न सेकुलरिज्म को फॉलो करेंगे, लेकिन इंडिया का सेकुलरिज्म इससे बिल्कुल डिफरेंट है, जिसमें आप अपनी रिलीजियस आइडेंटिटीज़ को ले सकते हो, वो किसी भी चीज़ को यहाँ पर वॉयलेट नहीं करता, जो भी यहाँ पर एक्सेप्शन है। आगे हम चलते हैं engage with Myanmar. Last February में मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया था म्यांमार में। मिलिट्री के टेक ओवर करने के बाद डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को हटा दिया गया था, ऑंग सान सू की को यहाँ पर हाउस अरेस्ट में डाल दिया गया। अब मिलिट्री ने ऐसा क्यों किया, मिलिट्री ने कू क्यों किया? तो उसका रीज़न ये है कि मिलिट्री को ये लग रहा था कि मिलिट्री की जो पावर है वो कम हो रही है और यहाँ पर ऑंग सान सू की की जो पॉपुलैरिटी वो यहाँ पर लगातार बढ़ रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर मिलिट्री ने कू कर दिया। Notwithstanding the unfortunate development since the Tatmadaw took over. अब इंडिया को क्या करना चाहिए, इंडिया को क्या यहाँ पर मिलिट्री से एंगेज करना चाहिए? तो ऑफकोर्स यहाँ पर इंडिया को मिलिट्री से एंगेज करना चाहिए, क्योंकि म्यांमार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। अगर हमें इंसर्जेंट ग्रुप से डील करना है तो उसके लिए भी म्यांमार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर चाइना की हमें डोमिनेंस कम करनी है तो उसके लिए भी म्यांमार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी को देखें तो उसके लिए यहाँ पर म्यांमार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। म्यांमार के साथ हमें अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, साथ ही हमें यहाँ पर पॉलिटिकल इंटरेस्ट, मिलिट्री इंटरेस्ट सबको आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पर म्यांमार के कोऑपरेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले जो सितवे पोर्ट का ऑपरेशनलाइजेशन उसको आगे बढ़ाना चाहिए। इसके अलावा ऑयल रिफाइनरी की जो स्टैब्लिशमेंट की बात की जा रही थी उसको आगे स्टैब्लिश करना चाहिए और जो जॉइंट वैक्सीन प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ है सिक्स बिलियन डॉलर के ऊपर उसको आगे बढ़ाना चाहिए। तो तीन चीज़ें सबसे पहले करने की ज़रूरत है कि सितवे पोर्ट को ऑपरेशनलाइजेशन शुरू कर दिया जाए, ऑयल रिफाइनरी के एस्टैब्लिशमेंट कर दिया जाए और यहाँ पर जॉइंट वैक्सीन प्रोडक्शन शुरू कर दी जाए। म्यांमार इंडिया की इस पॉलिसी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के लिए भी यहाँ पर म्यांमार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं जिनको यहाँ पर ख़त्म किया गया था म्यांमार की हेल्प से, अब यही इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स क्या कर रहे हैं, यहाँ पर म्यांमार मिलिट्री की हेल्प कर रहे हैं जो भी सिविल प्रोटेस्ट हो रहा है उसको कर्ब करने में। तो ये बहुत ही ख़राब न्यूज़ है कि यहाँ पर जो इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स है वो यहाँ पर म्यांमार मिलिट्री के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं और वहाँ पर जो सिविल लोग हैं उनको यहाँ पर दबाने की कोशिश की जा रही है, जो उनके सिविल प्रोटेस्ट है उसको यहाँ पर दबाने की कोशिश की जा रही है। तो India has the singular advantage of acceptability. अगर इंडिया को देखें तो म्यांमार में अगर मिलिट्री पावर में हो या तो यहाँ वहाँ पर कोई डेमोक्रेटिक लीडरशिप हो, दोनों ने ही इंडिया को हमेशा से एक्सेप्ट किया है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए जो पीपल टू पीपल कोऑपरेशन है वो आगे बढ़ता जाए। जो यहाँ पर इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनको यहाँ पर काउंटर करने के लिए हमें म्यांमार मिलिट्री की कोऑपरेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो रिपोर्ट से ये पता चला जो मिलिट्री जनता है वो यहाँ पर अकॉर्ड में एंटर कर गई है इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स के साथ और इंडियन इंसर्जेंट ग्रुप्स उनको हेल्प कर रहे हैं यहाँ पर जो सिविल प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसको कर्ब करने के लिए। तो आगे हम चलते हैं। अब हम ये हम कोई भी आर्टिकल डिस्कस नहीं करेंगे। स्प्रेड इन द कम्युनिटी, ये कल मैंने आपको बताया था कि ये एक्नॉलेज कर लिया गया है जो कोविड नाइन्टीन है वो अब यहाँ पर कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है, लेकिन इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। आगे हम चलते हैं। बुर्किना फासो में यहाँ पर मिलिट्री ने टेक ओवर कर लिया है। More than a dozen mutinous soldiers declared Monday on Sunday television that a military junta had seized control of Burkina Faso. तो इसके बाद आप बुर्किना फासो का मैप में उसकी लोकेशन देख लेना। अब यहाँ पर यूएस की जो एंटी डिस्क्रिमिनेशन पॉलिसी है उसमें इनका ये कहना है कि हमें कास्ट को भी इंक्लूड कर लेना चाहिए, क्योंकि कास्ट के बेसिस पे भी जो इंडिया से डायस्पोरा होता है या तो साउथ एशिया को जो डायस्पोरा होता है वहाँ पर उनके साथ कास्ट के बेसिस पे भी डिस्क्रिमिनेशन होता है। इसीलिए यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन में कास्ट डिस्क्रिमिनेशन भी इंक्लूड कर लेना चाहिए। लेकिन कुछ फैकल्टी मेंबर्स का ये कहना है कि कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को नहीं इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि अगर हम कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को इंक्लूड करेंगे तो उसकी वजह से जो हिंदू फैकल्टी है इंडियन और साउथ एशियन डिसेंट की वो यहाँ पर सिंगल आउट हो जाएगी। ये बुर्किना फासो वाली हमने न्यूज़ डिस्कस कर ली। अब यहाँ पर फर्स्ट वुमेन जज जो बनी है सुप्रीम कोर्ट की पाकिस्तान में, उनका नाम है आयशा मलिक। तो justice Ayesha Malik on Monday took oath as the first women जज ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट। आगे चलते हैं। डेकाकॉर्न क्या होती है? तो जिस यूनिकॉर्न की वैल्यूएशन यहाँ पर दस बिलियन डॉलर से ज़्यादा होती है तो वो होती है डेकाकॉर्न। कंटिजेंसी फंड के बारे में आपने लक्ष्मीकांत में पढ़ा होगा। कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया जो है उसका जो 40% टोटल कॉर्पस है वो डिस्पोजल पे होगा एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी के पास। तो contingency fund of India allowing 40% of total corpus to be placed at disposal of expenditure secretary. तो I hope आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आ गया। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.